हुआ दोस्तों वेल्कम बेक टो मैं चैनल कैसे आप सबसूंब आज मैं आप से गरंपियों के लिए सकीन केर्शेर करने वाले हूँ जया न दोस्तों आट róż Rabbi रह्लमेन स्पोस्ट का सीजन आ चुका है और Scripture जास की है सद्रेंग हम लगाते थे सब कुछ change होने वाला है तो कि गर्मियों में तो आई चलिये जो मैं आपसे अगर आपकी ओईली स्कीन है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि मैं आपके लिए क्या स्कीन केर लेके आई हूं कौन सी स्कीन केर शेर करने वाली हूं आपसे चलिए देख लेते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नहीं नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को हिट कर ले त करना है अगर आपको इस क्रीम को शूट करता है तो और मेरे पछल शूट करता है पहले सकते हैं आप को बैसला सकjing कर तैथे सयवक्त ट जosen अगर को बहुत पासंद करता है तो आपनेसजालय आयाइन करते ह। तो सबसे पहले हमको क्या करना है अगर आपको इस क्रीम को कम से कम बंदरा दिन के लिए बना के रखना है तो आपको क्या करना है फ्रीज में स्टोर करना होगा अगर आप दो तीन दिन के लिए बना रहे हो तो बाहर भी आप राख सकते हैं खराब नहीं होगा अगर ज्यादा दिन के लिए आपको बनाना है तो आपको फ्रीज में स्टोर करके रखना है तो चलिए देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है मैं अभी के लिए बता रही हूँ कि पहले से मैंने बना के रखा हुआ है मैं बस आप से शेर कर रही हूं कि मैं इसको कैसे बनाए हूं तो मैं थोड़ा सा कॉंटिटी में आपको बताऊंगी कि मैं इसको कैसे बनाऊंगी तो मैं थोड़ा सा ले लूगी अपने हाथ पे एक बार के इसाप से मैं अपने थोड़ा सा लिया है अपने हाथ पे देख लीजे यह आपके हाथों पे और अपने चेहरे पे लागा सकते हैं इतना तो है बहुत है आपको क्या करना है यह बदाम रोगन ओईल लेना है यह देख सकते हैं आप यह मत सोचना कि यह सर्दियों के यूजिक कर सकते हैं यह बदाम रोगण ओईल है और यह आपकी की में जो भी प्रोब्लम होती है दाग दब्स उते हैं हमारी स्कीन पर जो भी प्रोब्लम होती है उसको यह खतम करता है और बहुत ही पैस्ट है यह इतना मैं जानती हूं तो थोड़ा सा हमको एक दो बुंद के लगबग आपको लेना है कि दो बुंद काफीय है अगर आप 15 दीन बनाना चाहते हो तो आपको आधा चमक्राश के लगबग आका लेना है उसके काफी है मेंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यह आपकी नाइट क्रीम बन के तयार हो जाएगी आपको महाची जितने जित्मे बिए महाची महाची क्रीम जये करना दो ज़सितने भी एंटी एजिंग महाची मे해 करीमे कुर सामाची क्रीम시 कोई भी जन्जट नई है किरीम को बनाने के लिए तो आपको क्या करना है इश क्रीम को बनाके इसके तक किरीम बना के लिए और व मार्केट में मिलति है किया हौए आपको नाइट में यूज करना है अपना चेरा धो के अभी तो मैं आपको बस का डेमो बता रहे हूं कि मैं कैसे यूज़ आपके अपना चेरा मतलब साप करके और आपको ये क्रियम अपलाई करनी है रोज नाइट में और फिर इसके रेजल्ट आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे रेजल्ट मिलेंगे आपको, अपने हाथों पर भी आप लागाईए, आपके हाथ भी मतलब खराब होते हैं, लगा के आपको मसाज करके, दो तीन मिनट आपको मसाज करनी हैं, लगा के, अच्छे रेजल्ट मिलेंगे, और लगाते ही, आपको कुछ भी चीप सिप नहीं लगेगा, कुछ भी चीप सिपाहाट नहीं लगेगी, क्योंकि बहुत ही, मतलब नोन श्टीक क्रीम है, कोई भी स्टीक वाली क्रीम नहीं है, और आपको मसाज करनी है, मसाज करके, अपने डाल्क सरकल पर भी आपको मसाज करनी है, और अपने पूरे चेहरी पर आपको मसाज करके, दो-तीन मिनट आपको पूरी ओवरनाइट के लिए आपको छोड़ देना है, और फिर देखनी जे आप एक ही दिन में आपको बहुत ही परक नजर आ जाएगा, और बहुत ही अच्छा रजल्ट आपको मिलेगा, अगर आप इसको लगाता दो-तीन मेंना यूज कर लोगे, तो गाइज इस क्रीम का जरूर यूज करें, और बहुत ही अच्छी क्रीम होने वाले आपके लिए, आपको यह समाप्त करते हैं, मिलते हैं ऐसे किसी यूजफूल वीडियो के साथ तब तक के लिए टी केर एंड बाबाए